हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखेंगे तो आज का जो टॉपिक होगा तो ये देखेंगे बिहार में दो दिवसीय जो हुआ है इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट समिट हुआ है वहाँ पे और 300 से ज़्यादा कंपनियों ने भाग लिया है। और इसमें अभी आपको ये भी देखने को मिलेगा जो सुप्रीम कोर्ट में अडानी के खिलाफ जो समझिए कि पिटीशन वहाँ पे दायर किया गया था तो उसका भी फैसला आ गया है, तो उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। और ये पूरी तरह से फैसला आया है मतलब अडानी के फेवर में ही आप देखेंगे, जिसके वजह से देखेंगे कि मतलब अडानी ग्रुप के जो शेयर हैं कई दिनों से देखेंगे कितना आगे बढ़ते जा रहा है। तो ये देखेंगे जब हिंडनबर्ग रिपोर्ट निकाला था वहाँ से मतलब अडानी के शेयर समझिए सौ सौ परसेंट तक टूट गए थे, मतलब नीचे चले गए थे। और उसके बाद अब आपको देखने को मिलेगा फिर से शेयर उसका हाई मतलब तोड़ के जो पहले हाई था उसके रिपोर्ट के पहले हाई वो तोड़ के कितने शेयर जो है मतलब कंपनी के वो आगे तक चले गए हैं। तो इसमें ये भी डिस्कस की गई है जो समझिए फॉरेन ये जो हिंडनबर्ग जैसे ये रिपोर्ट निकालते हैं तो ये करते क्या है समझिए, ये शॉर्ट सेलिंग के लिए रिपोर्ट निकालते हैं। तो हिंडनबर्ग का आप देखेंगे तो ट्रैक रिकॉर्ड ही देख सकते हैं, तो उसने हमेशा से देखेंगे तो शॉर्ट सेलिंग के लिए ही किया है। पहले अपना पोजीशन बना लेगा, जैसे क्या होता है शॉर्ट सेलिंग में पहले पोजीशन बना के फिर वहाँ पे जैसे रिपोर्ट लाइएगा मार्केट टूटने लगते हैं, या तो ऑप्शन में ले लीजिए फिर वहाँ पे चाहे शॉर्ट सेलिंग। और बहुत बड़ी कंपनियों से भी ये पैसा लेते हैं, कंपनियों से पैसा लेते हैं शॉर्ट कराने के लिए, क्योंकि वो भी अपना पोजीशन बनाएंगे तो ये पैसा ले लेते हैं। उसके बाद ऐसा कोई रिपोर्ट निकालेंगे जिसमें मतलब मार्केट में पैनिक फैल जाए पूरी तरह से, और पैनिक जैसे फैलेगी वहाँ पे तो रिटेलर को ही लॉस होता है और किसी को लॉस नहीं होता। तो रिटेलर क्या करते हैं अपना शेयर जल्दी जल्दी बेचने लगते हैं, जिससे मार्केट बहुत गिर जाती है। फिर वो शॉर्ट तो पहले से बनाए रहते हैं पोजीशन, वो अपना वहीं पे माल बेच के निकल जाते हैं जब मार्केट बहुत ज़्यादा गिर जाती है। फिर देखेंगे फिर आते हैं वो, फिर लॉन्ग का पोजीशन बनाते हैं, मार्केट गिरवाते भी हैं बहुत लोग, मतलब गिरवाते हैं जिससे वो अपना पोजीशन बना सके। अब मान लीजिए किसी कंपनी का शेयर बहुत ऊपर चला गया, तो ऊपर चला गया तो ये क्या करेंगे वहाँ पे ऐसा कोई रिपोर्ट निकालेंगे जिससे कि पूरा कंपनी का शेयर जो प्राइस है वो गिर जाए। फिर अपना ये बड़े जो इन्वेस्टर होते हैं फॉरेन इन्वेस्टर देखेंगे ये पोजीशन बना लेते हैं और रिटेलर वहाँ पे बेच रहे होते हैं। फिर कुछ ही दिन में देखेंगे उनका जो होता है पैसा डबल ट्रिपल ऐसे हो जाता है, तो ये फिर वहाँ पे करते हैं। और जो हमारे यहाँ के देखेंगे तो लीडर जो आपको लगता होगा कि ये अडानी के नाम पे आपको सपोर्ट कर रहे होंगे, जो भी लीडर आप देखेंगे अडानी के नाम पे उस टाइम तो बहुत वहाँ पे देखेंगे बहुत हल्ला मचा था। जो पिछला संसद सत्र चल रहा था उसमें पूरा मुद्दा अडानी के ही नाम पे चला गया था। तो उसमें आपको देखने को मिलेगा तो ये जनता के सपोर्टर नहीं, और देखेंगे जैसे वो रिपोर्ट निकालता है उसके सपोर्ट करते हैं और फिर मार्केट और गिरते चले जाता है। जैसे जैसे न्यूज ये तूल पकड़ता है मार्केट जो रहती है और नीचे गिरते जाती है, तो इससे होता क्या है और रिटेलरों को लॉस हो जाता है। और यहाँ तक मतलब यहाँ पे फैलाया जाता है कि मामला चला जाता है सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट वहाँ पे कमेटी बनाती है, कमेटी जैसे बनाती है तो और मार्केट गिरते चला जाता है। तो ये रिटेलर का सपोर्ट नहीं कर रहे थे, रिटेलर को और डुबाने का ये लोग काम करते हैं समझिए। और फिर अभी देखेंगे तो रिटेलर का ही लॉस हुआ, फिर देखेंगे ये जो समझिए कि पूरा मार्केट है वहाँ पे आके खड़ी हो गई है अडानी की कंपनियाँ फिर से। तो इसमें अब जो समझिए कोर्ट ने फैसला दिया है तो कोर्ट ने ये भी बोला है कि अब जो समझिए कि फॉरेन जो कुछ ऐसे हिंडनबर्ग जैसे लोग हैं मतलब जो संस्था है ये रिपोर्ट निकालती है, तो गवर्नमेंट को इन सबसे भी सतर्क रहना चाहिए, इन सब पर एक्शन लेना चाहिए। तो हुआ क्या है ये देखना नहीं चाहती हैं, जो फॉरेन देखेंगे बहुत बड़े-बड़े देश हैं, पहले से ही देखेंगे समझिए आके वहाँ पे बैठे हैं मेज़ पे, वहाँ पे भारत के लोग आके बैठ रहे हैं। अब समझिए अडानी वर्ल्ड के दूसरे नंबर पे पहुँच गए थे अमीरों के सूची में। तो ये जो पश्चिमी कंट्री हैं और जो जितने भी लोग हैं तो उनको ये आँखों में मतलब समझिए कि चुभन सा हो रहा था। तो फिर ये रिपोर्ट लाते हैं और ये देखेंगे अडानी बीस पच्चीसवें नंबर पे पहुँच जाते हैं, अब देखने को मिलेगा वहाँ पे। तो ऐसे इस वजह से रिपोर्ट लाई जाती है। तो ये यहाँ पे हुआ है। और हमारे यहाँ के जो लीडर देखेंगे तो वो पूरी तरह से उसको सपोर्ट भी कर रहे थे, समझिए जो उसका रिपोर्ट था उसके बाद तो उससे ज़्यादा ये लोग हल्ला बोल करने लगे, वहाँ पे जांच कराओ, ये कराओ, वो कराओ, और शेयर टूटने लगे। और फिर देखेंगे अभी कोर्ट में पूरी तरह से मामला मतलब क्लीन चिट ही समझिए मिल गया है, थोड़ा बहुत और जांच करने को आगे बोला गया है, लेकिन क्लीन चिट ही मानिए अडानी के फेवर में पूरा मामला गया है। और कोई भी कंपनी समझिए इन्वेस्ट करती है, मतलब समझिए कि बोला जाता है कि सभी टेंडर उसी को दिया जा रहा है, तो टेंडर उसी को मिलता है जो समझिए कि उसके पास पैसा हो। अब समझिए कोई बड़ा प्रोजेक्ट आ गया गवर्नमेंट के पास तो वो किसको देगी, अगर किसी के पास पैसा होगा तभी तो देगी। गवर्नमेंट प्रोजेक्ट निकालती है, अब उसके पास पैसा ही नहीं है, अगर कोई कंपनी नहीं ले पाती है तो कौन लेगा, जो बड़ा इन्वेस्टर है पहले से जिसके पास पैसा है वही लेगा। तो ज़्यादातर टेंडर इन्हीं लोगों को मिलते हैं। तो इन सब लोगों से मतलब अब ऐसा नहीं है कि उनको ही फ़ायदा है, बहुत लोगों को फ़ायदा होता है। और ऐसा नहीं है कि भारत में ही देखेंगे, हर एक जो समझिए कि बहुत बड़े जो इंडस्ट्रियल होते हैं घराने उन्हीं को मिलता है। एक ये मतलब भारत में ही नहीं, यूएस में जाके देखिए, चाइना में देखिए, सभी जगह पे मिलता है। जबकि चाइना तो देखेंगे कम्युनिस्ट कंट्री है, वहाँ पे सभी को बराबर ट्रीट करना होता है, कोई अमीर गरीब नहीं हो सकता, वहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा। तो अभी जो हुआ है तो देखेंगे बिहार में एक सबमिट हुआ है, समझिए बिहार में मतलब जो इंडस्ट्रियल सबमिट हुआ है जिसमें कि समझिए पचास हज़ार करोड़ इन्वेस्ट करने का बोला गया है। और यहाँ पे अडानी समूह सबसे आगे है इन्वेस्ट करने में। इसी को लेके आर्टिकल था कि जो देखेंगे तेजस्वी यादव फिर नीतीश कुमार जी ये लोग बोल रहे थे अडानी के मुद्दे पे ही देखेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट को, मोदी सरकार को घेर रहे थे, जो कि अभी देखेंगे अडानी ही इन्वेस्ट करने जा रहे हैं। तो बोला कुछ जाता है, किया कुछ जाता है। अब इन्वेस्टमेंट हो रहा है तो बहुत अच्छा है, समझिए बिहार में अगर इन्वेस्टमेंट आ रहा है तो बहुत अच्छा है, ये पहले ही करना चाहिए, सभी स्टेट कर रहे थे, लेकिन हमारे यहाँ पे देखेंगे तो लेट से हुआ है, लेकिन सबसे अच्छा ये चीज़ें हो रही हैं। क्योंकि जब भी इन्वेस्टमेंट होता है तो पहला नंबर आपको बहुत सारे इसके फ़ायदे होते हैं, ये तो अलग ही आपको बताना पड़ेगा, लेकिन कुछ फ़ायदे आप समझ सकते हैं। रोज़गार मिलेगा, रोज़गार मिलेगा जिससे पलायन वहाँ जो समझिए कि अदर स्टेट में लोग जाते हैं वो कम होगी। फिर देखेंगे धीरे धीरे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें गवर्नमेंट को इन्वेस्ट करना पड़ता है। तो अब जो बिहार गवर्नमेंट है तो वो क्या होगा, मतलब प्रेरित होता है, देखेंगे खुद ब खुद वहाँ पे इनको क्या करना पड़ेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर में ज़्यादा इन्वेस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी कंपनी आएगी तो वहाँ पे देखेंगे और संरचना जो होती है, रोड, ये सब चीज़ें बनानी पड़ेगी आपको, नहीं तो फिर कंपनियाँ नहीं आ पाती हैं। तो इंडस्ट्री मतलब समझिए कि इंफ्रास्ट्रक्चर में देखेंगे कि बूम करना पड़ेगा आपको, बहुत ज़्यादा खर्च करना पड़ता है। फिर अगला जो प्रॉफिट होता है तो रेवेन्यू बहुत बढ़ता है। समझिए अब कंपनियां वहाँ पे काम करेगी तो गवर्नमेंट को वहाँ पे स्टेट जो गवर्नमेंट है टैक्स मिलेंगे, होटलें देखेंगे, होटलें चलेंगी, बस सभी चीज़ें मतलब सभी को वहाँ पे फ़ायदा होगा, क्योंकि लोग आएंगे जाएंगे, समझिए वर्कर जो हैं वो काम करने आएंगे जाएंगे, सबको फ़ायदा होता है वहाँ पे होटल वगैरह। और अगला होता है मतलब सिटी बनने लगती है। आप देखेंगे कि मतलब छोटी-छोटी जहाँ पे कंपनियाँ काम करती हैं वहाँ पे सिटी डेवलप होने लगती है और वो सिटी धीरे-धीरे देखेंगे और बड़ी सिटी होती है। और समझिए सिटी जैसे बनने लगेंगी तो वहाँ पे और जो इंडस्ट्रियल मतलब घराने हैं वो भी आएँगे वहाँ पे इन्वेस्ट करने। तो एक बार जब इन्वेस्टमेंट शुरू हो जाता है तो और लोग देखेंगे इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर देते हैं और और इन्वेस्टमेंट आते चली जाती है, ये आप देखेंगे। और अगला जो है तो ये गवर्नेंस ठीक हो जाएगा। आप वहाँ पे देखेंगे गवर्नेंस की सुविधा नहीं है, पुलिस को जो मन में आता है वो करती है, बहुत बहुत माफिया है वो सब भी देखेंगे ये धीरे धीरे कम हो जाएगा, क्योंकि अब प्रोफेशनल लोग आएंगे। अब ऐसा लोग नहीं है कि समझिए गुंडे मवाली, अगर ये सब ज़्यादा चीज़ें रहेगी तो कंपनियां काम नहीं करेगी। तो इससे क्या होता है, स्टेट जो होती है वो गवर्नेंस पे ज़्यादा ध्यान देती है, ये सब चीज़ें ना हो सके तो ये भी देखेंगे एक फ़ायदा होती है। और अगला फ़ायदा आपको ये भी देखने को मिलेगा, जो हमारी संस्कृति होती है जब वहाँ पे देखेंगे वहाँ का कल्चर है तो वो पूरे इंडिया में फैलने लगेगा। वैसे तो इंडिया जानते मतलब इंडिया में पता ही है कि वहाँ पे कल्चर क्या है, लेकिन लोग बिल्कुल डीपली देखेंगे, जानने लगेंगे, एकदम एक एक छोटी छोटी चीज़ों को वहाँ के लोगों को पता चलने लगेगा। तो इससे जुड़ाव भी सही होता है, ये भी आपको देखने को मिलेगा। तो बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, समझिए हेल्थ वगैरह सभी चीज़ों में देखेंगे इंक्रीमेंट होता है। और जो लोग का पलायन है सबसे बड़ा ये प्रॉब्लम है, बिहार के सभी लोग बाहर जाते हैं, तो ये सबसे पहले रुकेगा जैसे वहाँ पे इन्वेस्टमेंट होना शुरू होती है। तो ये बहुत बड़ा अच्छा कदम है। लेकिन समझिए लीडर जो हैं, बहुत सारे लीडर नहीं चाहते हैं अडानी के नाम पे, क्योंकि वो सरकार को घेरना चाहते हैं। लेकिन अभी यहाँ पे बहुत अच्छा काम किया गया है कि सभी चीज़ों को अलग करो और फिर यहाँ पे इनको इन्वेस्टमेंट करने के लिए प्रेरित करना चाहिए और इन्वेस्टमेंट आए तो बहुत बड़ा फ़ायदा है। ये पूरा टॉपिक था जो मैंने आपको बताया। ओके गाइस, thank you, और अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट।